नमस्कार दोस्तों, मैं दीपिका आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल Aapki Baithak में। तो आज हम बात करेंगे बैंगलोर के रहने वाले 20 वर्षीय भारतीय स्विमर Srihari Nataraj के बारे में। जी हाँ, भारतीय Swimmer Srihari Nataraj ने टोक्यो ओलंपिक्स के लिए ऑफिशियली क्वालिफाई कर लिया है। इंटरनेशनल फेडरेशन FINA ने रोम में सेटे कोली ट्रॉफी में मेंस 100 मीटर बैक स्ट्रोक में इवेंट में उनके एक क्वालिफिकेशन स्तर को मंजूरी देती है, स्वीकृति देती है। इस बात की जानकारी SFI swimming federation of India ने दी है। उन्होंने ट्वीट करके ये बताया है कि Srihari Nataraj के सेटे कोली ट्रॉफी में टाइम ट्रायल के दौरान तिरपन दशमलव सात सात सेकंड के Olympic क्वालिफिकेशन टाइम को FINA ने आखिरकार मंजूरी दे दी है, स्वीकृति दे दी है। SFI swimming federation of India ने उनका प्रतिनिधित्व FINA के पास भेजा था। Srihari Tokyo में एक क्वालिफिकेशन प्रवेश के रूप में भारत के Sajan Prakash से जुड़ेंगे। नटराज ने रविवार को राष्ट्रीय रिकॉर्ड यानी कि नेशनल रिकॉर्ड बनाने के साथ ही टोक्यो गेम्स का एक क्वालिफिकेशन स्तर हासिल किया, जो तिरपन दशमलव आठ पाँच सेकेंड है। टाइम ट्रायल में तैराकों का अन्य प्रतिद्वंदियों से प्रतिस्पर्धा का मौका नहीं मिलता, लेकिन वे अपने समय में सुधार जरूर कर सकते हैं। बैंगलोर के इस स्विमर को आयोजकों ने Olympic क्वालिफिकेशन के अंतिम दिन टाइम ट्रायल में हिस्सा लेने की स्वीकृति दी थी। टोक्यो Olympic में पहली बार दो भारतीय स्विमर्स को सीधे क्वालिफिकेशन के जरिए Olympic गेम्स में प्रवेश मिलेगा। Sajan Prakash इसी कंपटीशन के पुरुष 200 मीटर बटरफ्लाई स्पर्धा में Olympic A स्तर हासिल करने वाले अब तक के पहले भारतीय स्विमर बने थे। साजन ने 2010 एशियन गेम्स के कांस्य पदक विजेता वीर धवल खाड़े के एक मिनट उनचास दशमलव आठ छह सेकंड के पिछले प्रदर्शन में सुधार किया था। साथ ही साजन दूसरी बार खेलों के महाकुंभ यानी कि ओलंपिक्स में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। साजन रियो ओलंपिक्स 2016 में भी भारत का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। वहीं Srihari Nataraj पहली बार ओलंपिक्स में हिस्सा लेंगे। तो जैसे कि Srihari Nataraj का ये पहला ओलंपिक्स होने वाला है, साथ ही अगर हम बात करें तो Sajan Prakash का ये दूसरा Olympic होगा। तो हम उम्मीद करते हैं हम दोनों भारतीय स्विमर से कि वो टोक्यो ओलंपिक्स के अंदर अपना बेस्ट दे। साथ ही उन्होंने जितना भी हार्डवर्क की है, जितनी भी ट्रेनिंग की है, उन सब का जो बेस्ट रिजल्ट है वो टोक्यो ओलंपिक्स में निकल कर आए। तो ये थी आज की स्पोर्ट्स न्यूज आप सभी के लिए। तो ऐसे ही लेटेस्ट न्यूज और अपडेट्स जानने के लिए आप सब जुड़े रहिए आपके अपने चैनल Aapki Baithak के साथ। So thank you everyone.